हाई फ्रेंड्स वेलकम टो समीज मसाला किचिन आज की रेस्पी बहुत ही सिंपल है बस आपको कंडेंस्ट मिल्क में कोको पार्डर के एड़ करना है अच्छे से मिलाना है और उसको थोड़ी दिर के लिए पकाना है और पस मज़ा लेजिए इन डिलेशियस यमी कमीज का एक क आप चाय या एक कप कर्मगरम कोफी के साथ सबसे पहले कोई भी कंटेनर ले लिजिए स्क्वेर रेक्टेंगर जो भी आपके पास अविलेबल को और उसको हम क्लिंग फ्रिम से इस तरह से लाइन कर लेंगे और इस कंटेनर को हम एक तरफ को रख देंगे और अपनी बाकी सबसे पहले हम एक सौस पैंन ले लेंगे और उसमें जालेंगे एक टिन कंदेन्सट मिल्क या विल्क मैड एक टिन में अप्लोक्सिमेटलि 400 ग्राम कंडेन्स मिल्क होता है और फिर condensed milk में add करेंगे 4 टीबली स्पून ओफ cocoa powder वही cocoa powder जो हम चोकलेट केक्स वगेरा के लिए इस्तिमाल करते हैं और एक चम्मा से condensed milk और cocoa powder को अच्छे से mix कर लेंगे दोने चीज़ें अच्छे से mix हो गई है और अच्छे से एक smooth सा paste बन गया है इसको हम रखेंगे stove के उपर और medium heat पर boil होने तक इसको हम cook करेंगे और हाँ इसको हम लगाता चलाते रहेंगे ताकि यह sauce pan की तले से लगे नहीं और जब यह हमारा mix अच्छे से गरम हो जाए और उसमें कुछ-कुछ उबाल सा आने लगे तो हम उसमें add करेंगे 30 gram of butter butter को हम अच्छे से mix कर देंगे और इसको हम cook करते रहेंगे medium heat पर जब तक इसमें एक अच्छे से उबालना आ जाए mixture को हम लगाता चलाते रहेंगे आप देख सकते हैं अब mixture में अच्छे से उबालाना शुरू हो गया है अब हम गैस को बिल्कुल सिम करतेंगे और इसको चलाते वे cook करते रहेंगे इसे चलाते रहना बहुत ही ज़रूरी है वरना आपका mixture sauce pen की तले से लग जाएगा हमें इस mixture को मंदी गैस पर गाड़ा होने तक cook करना है इस mixture को cook होने में और एकदम से जैसा हमें चाहिए काड़ा होने में 12 से लेके 15 मिनट तक कर समय लगेगा आप देख सकते हैं हमारा mixture कितना एकदम से glossy और एकदम से gluey हो गया है बस हमें कुछ इस तरह से ही चाहिए और इसे तब तक हम और cook करेंगे जब तक ये pan का किनारा ना छोड़ना शुरू कर दे आप देख सकते हैं अब हमारी mixture ने pan को छोड़ना शुरू कर दिया है इसका मतलब हमारा mixture एकदम से तियार है अब हम इसे stove पर से उतार लेंगे और जो हमने पहले से container तियार किया थक link film लगाकर उसमें इस mixture को transfer कर देंगे अब किसी spatula की साहिता से mixture को हम अच्छे से फेला देंगे और उसको ओपर से अच्छे से smooth कर देंगे कर देंगे फिर हम इसको cling film से कुछ इस तरह से cover करदेंगे और उंगलियों से कुछ इस तरह से दबा कर इसको एक्ठम से smooth करदेंगे फिर हम इसको frizz में set होने के लिए रखेंगे 2 घंटे के लिए दो घंटे हो चुके हैं, अब हम अपने डिश को फ्रिज में से निकाल कर चेक कर लेते हैं कि यह अच्छे से सैट हो गई है या नहीं हमने डिश को क्लिंग फिल्म से कवर किया था, उसकी वजह से यह बहुत असानी से इसमें से डी मोल्ड हो जाएगी अब हम एक वर्क सर्फेस के उपर थोड़ा सा कोकोवा पाउडर इस तरह से स्प्रिंगल करेंगे और फिर जो टोफ्य ब्लोक हमने डी मोल किया है उसको हम इसके उपर रखेंगे अब हम एक किसी शार्प नाइफ के साहिता से छोटे स्क्वेर में इसको काट लेंगे या जिस भी शेप में आपको चाहिए आप उस शेप में से काट सकते हैं और बस जब एक बार यह कट जाएं तो इनको हम कोकोव पार्डर से इस तरह से स्प्रिंगल कर देंगे देखा आपने आप घर में ही कितनी असानी से चॉकलेट टॉफीस बना सकते हैं वो भी बस तीन इंग्रीडियेंट से एक कप गर्मा गरम चाए या एक कप कॉफी के साथ मजा लीजिए इन चॉकलेट टॉफीस का एक दम से चूई और सुपर डेलिशियस एक बर इन टॉफीस को घर में बना कर जरूर देखिएगा आपको ये बहुत पसंद आएंगी आपके जो भी कमेंट्स और सजेशन्स हों तो उने कमेंट बॉक्स में जरूर छोड़िएगा और अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक और शेर करना ना भूलिएगा और प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर केजिएगा जल्दी ही मिलेंगे फिर से एक और नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाबाई टेक केर एंड स्टे सेफ